नमस्कार मैं सिस्टेंट पोफेसर पॉलेटकल साइंड अभी पीछली क्लास में हमने अंतरास्टिर राजणिती के जो पर्मुक शिद्धान्त है उसके बारे में अमारी बात चल रही थी हमने ओनलाइन क्लासों क्लास में हमने अभी मारगन थोबाद के छे सिद्धानतों के बारे में पढ़ा था उसी करम में अब हम आगे बढ़ेंगे और अंतराष्टिय राजनीती के एक नए सिद्धानत जिसको हम व्यवस्ता सिद्धानत करते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे बेवस्ता सिध्धान्त पढ़ने से पहले मैं आपको बता दूँ कि अंतराष्टे राजनीती में दो तरह के द्रश्टी कौन चलते हैं एक होता है प्रमप्रावादी द्रश्टी कौन एक होता है वैवारवादी द्रश्टी कौन या उदारवादी दस्टिकॉन भी इसको कहते हैं तो प्रमप्रावादी दस्टिकॉन में एच का एलफरेड जिर्मन जार्ज वाजनवर्गर मार्टिन वाइट रोमा आरो जैसे विद्वान आते हैं और उन्होंने अंतरास्टिय राजनीती में प्रमप्रावादी दस्टिकॉन से अध्यन करने के कोशिस की है और सबसे पहले हैडले बुल ने 1966 में वेग्यानिक परनाली को चुनोती देते हुए प्रमप्रावादी उपावगम को अपने अध्यन का के अंदर बहिंदू बनाया था प्रमप्रावादी दस्टिकॉन के बाद में दूसरा नाम आता है वेवारवादी दस्टिकॉन का जब हम वेवारवादी दस्टिकॉन पढ़ते हैं तो इसमें किवन सी राइट का नाम जो यथार्थवादी भी है और कुछ हद तक वेवारवादी भी है डेविड टूमेन का नाम, किल पैट्रिक का नाम और ऐसे बहुत सारे लेखक हैं जिनोंने अपना बैवारवादी दस्टिकों को अपनाया है और अपने नया विसलेशन करने की कोशिश की है किवन सी राइट ने एक सोध कारिय किया था, स्टेडी ओफ वार, शिकांगो 1922 में जिसमें उन्होंने वैवारवादी सोध में इस वैवारवादी सोध में आदर के इस्टान पर इसको परतिस स्तापित किया है तो इसी करम में हम जब आगे पड़ते हैं तो प्रमप्रावादीयों के अगेंस्ट बहुत सारे ऐसे लेकर कहें जो नहोंने वैवारवादी बन कर अपने सिधान्त दिये हैं और वैवारबाद में कई तरह के सिद्धान्त है जिसमें पहला सिद्धान्त है वैवस्ता सिद्धान्त जिसके बारे में हम विस्तार से हम या पढ़ेंगे वैवस्ता सिद्धान्त है उसमें ये माना जाता है कि जो अन्य वैवस्ताओं कीत रहे ही अंतराष्टिय जो राजनिती है वो भी एक वैवस्ता है और विविन अनुशाष्णों में एक तलाने वाली अवधार्णा की खोद से समंदित वैवस्ता से दानता है इसका निर्मार वैवस्ता की अवधार्णा से हुआ है बहुते विगानों के अंतरगत वैवस्ता का अर्थ सूपर परिवाशित अंतर किरियाओं के समू से है जिनक बहुत सारी जो इकाईया हैं उसमें अंत्यकिरिया होनी चाहिए और उस अंत्यकिरिया की एक निश्चित सीमा भी हो साब्दिक अर्थों में हम आगे जब पढ़ेंगे तो व्यवस्ता का अर्थ है जटिल समंदित वस्तूं का समगर शमू विदी संग्ठन पदती के निश्चित सिधान्त तथा वर्गी करण का सिधान्त यानि बहुत सारी जो जटिल वस्तूं हैं उनका एक समू होना चाहिए और निश्चित सिधान्त होने चाहिए और वर्गी करण का सिधान्त होना चाहिए ये इसमें परिवासा में तीन तत्तों हैं जैसे एक संबंदित दूसरा संख्ठित और तीसरा संख्ठन अर्थात एक व्यवसा संख्ठित होनी चाहिए और उसके अंग आपस में संबंद रखने वाले हो यदि किसी स्थान पर हमें संख्ठन मिलता है अत्वा जहां संख्ठित होने के गुण पाये जाते हैं और उन सभी उनके सभी अंग एक दूसरे से संबंद है तो वहां व्यवस्ता विद्मान होगी यानि एक संख्ठन पाया जाता है संख्ठन के कई अंग होते हैं और ये अंग यदि एक दूसरे से संबंदित है तो हम इस सारी जो समू है उसको हम एक व्यवस्ता इस सारी प्रकिरिया को या इस समू को हम व्यवस्ता नाम दे सकते हैं बटन लेंफी वेवस्ता को परिवासित करते हुए लिखते हैं कि यह है अंत्य किरिया सील तत्तों का समू है यानि अंत्य किरिया सील यानि आंत्रिक रूप से कई तत्तों हैं जो एक समू में रहते हैं और आपस में अंत्य किरिया करते हैं आपस में किरिया सील रहते हैं a set of elements studying in interactions यानि standing in interaction यानि एक interaction में खड़े हों ऐसे समू को हम वैवस्ता कहते हैं हाल एम फैगन के अनुशार वस्तुओं में पर्स पर्स तथा वस्तुओं और उनके लक्षनों के भी संबंदो सहीत वस्तुओं के समू को वैवस्ता कहते हैं वस्तुओं के पर्स पर्स तथा वस्तुओं और उनके लक्षनों के बीच यानि पहला तो वस्तुओं के बीच में होना चाहिए दूसरी बात जो वस्तुओं के लक्षन है उनके बीच में जो समंद है ऐसे समू को हम वैवस्ता कहते हैं कैली ने चैरी ने कहा है व्यवस्ता एक ऐसा संपूर्ण संग्ठन है जो लक्षनों के विविद निर्मानक बागों में समलित रहती है यानि संपूर्ण संग्ठन के जो सभी भाग है उनमें हर जगे एक व्यवस्ता विद्वान रहती है तो ये तो वी वेवस्ता की परिवासा अब अंतराश्टीय राजनिती में वेवस्ता कहां तक देखे जा सकती है इसका परियत्म सबसे पहले डेबल्यू थॉम्सन थॉम्सन ने किया और उसका विस्तार है वो मर्टन कैपलन ने किया यानि इस कलपना का या इस धारना का सर्व पर्थम कलपना है वो थॉम्सन ने किया और उसका विस्तार है वो मैटर कैपलन ने किया यानि ये लोग है वो अंतराश्टीय राजनिती को भी एक वेवस्ता के रूप में देखते हैं अंतराष्टिय राजनीती में वेवस्ता को तीन अर्थों में परियोग किया जाता है पहले अर्थ में अंतराष्टिय कार्ये करताओं का ऐसा विन्यास जिसमें पर्षपर किरियां इस पर्षट रूप से पैचानी जास गई यानि पहला क्या है जो एक्टर्स है और एक्टर कौन है आपसी देश यानि बिस्व के अनेक देश जो एक्टर के रूप में बुमिकानी बाते हैं तो उन एक्टरों के मद्य आपसी जो किरियाई हैं उसको हम बेवस्ता कहते हैं दूसरे अर्थ में हम जो बिन्यास है यानि जो किरिया हो रही है उससे जो बिन्यास है वो स्विम बिन्यास का सवरूप ही रज्यों के वैवार की व्याख्या करता है यानि जो बिन्यास हमने जो आपसी किरिया से जो बिन्यास बना है उसका जन्जब करते हैं जिससे हमें रज के सवरूप के बारे में पता चलता है तो या उसके वैवार की व्याख्या की जा सकती है उस विज्ञा से तो दूसरा ये अर्थ हुआ तीसरा अर्थ अंतराष्ट राजनिती के अधिन में विशेष्ट परकार की प्रवीदियों का पर्योग को वैवस्ता कहते हैं अब दूसरी जो विविन टैक्निक्स यूज की जाती है उन टैक्निक्स के पर्योग को वैवस्ता कहते हैं तो पहला अर्थ है जो वास्तविक्ता क का दिगधर्षन करवाता है जैम्स रौजीनो करतें व्यवस्तासिदान का पर्योग करते हुए इसे भर्णन का एक टरीका माना दूसरा जो मैंने बताया वह वास्त विक्ता की व्याख्या करता है व्याथ करता है कैनेथ वर्डिंग और चार्ल्स मैक्ले लैंड। उन्होंने इसी अर्थ में वैवस्ता का परियोग किया और अंतराष्टिय वैवार के चरों की ब्याख्या करने का परियास किया तीसरा जो अर्थ मैंने बताया जो कहता है कि जो विविन परवीदियां यूज की जाती है वो कहता है कि वो अंतराश्टिय व्यवस्ता वास्तविक्ता का विशलेशन करता है पहला दर्शन करवाता है दूसरा उसकी व्याख्या करता है तीसरा विशलेशन करता है और इस में जार्ज लिस्का आर्थर ली-बंस नाम के जो वखती थे उन्होंने इस दस्टिकोन को अपनाया और अंतरास्टिय राजनिती में लागू किया संक्षेम में हम कहें तो विशलेशन प्रनाली के रूप में व्यवस्ता विशलेशन की धारना अंतराष्टिय राजनीति को एक व्यवस्ता के रूप में प्रतिवादित करने की चैस्टा है इसी करम में जैंग